जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Super Study YouTube channel में। तो इस वीडियो में SSC GD constable भर्ती 2022-23 की संपूर्ण जानकारी आप लोगों को देने वाला हूं। यहां पर ऑफिशियली तरीके से एसएससी ने आज एक नोटिस जारी किया जिसमें जो एग्ज़ाम कैलेंडर है उसको अपडेट किया है। 2022-23 में जो वैकेंसी आने वाली है उसका कैलेंडर जारी कर दिया है। अब यहाँ पर एक चीज़ आप देखते हैं, एसएससी जो है, जो भी एग्ज़ाम्स है, जो भी कैलेंडर में आप लोगों की चीज़ें मेंशन है उसी के अकॉर्डिंग चलता है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं जो पहले एग्ज़ाम कैलेंडर था उसमें आप लोगों की 2023 में ये भर्ती आने वाली थी, लेकिन अब यहाँ पर इसको आप देखेंगे पॉइंट नंबर 14 में तो इसको अपडेट किया हुआ है। ये आप लोगों की भर्ती अब 2022 में ही जो है आएगी। तो यहाँ पर अब ज़्यादा समय तो बचा नहीं है, तो इसकी पूरी जानकारी मैं आप लोगों को देने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। अगर आप भी SSC GD constable भर्ती के बारे में जानना चाहते हैं, इसमें जाना चाहते हैं, तो इसकी ए टू जेड जानकारी आप लोगों को सबसे पहले तो पता होनी चाहिए। दूसरी चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस भर्ती की जो भी अपडेट आती है, इस भर्ती से जुड़ी जो भी जानकारी है वो आप लोगों को जो है सही और सटीक मिलती रहे। चलिए आगे बढ़ते हैं, शुरू से जानते हैं इस भर्ती के बारे में। देखिए, आप में से काफ़ी सारे ऐसे भी स्टूडेंट होंगे जो पहली बार SSC GD का फॉर्म भरेंगे या इस भर्ती में जाने की इन्होंने चेष्टा की है। तो यहाँ पर हम बारीक बारीक चीज़ों को भी हम कवर करेंगे, है ना। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं सबसे पहला पॉइंट SSC GD kya hai. देखिए, यहाँ पर अगर हम बात करें तो SSC GD कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी द्वारा कांस्टेबल पद के लिए आयोजित की जाने वाली एक राष्ट्रीय स्तर की परीक्षा है, जिसके अंतर्गत विभिन्न विभाग जैसे जो अर्धसैनिक बल होते हैं, BSF, CISF, CRPF, ITBP, SSB, ठीक है, असम राइफल, एनआईए और एसएसएफ, ठीक है, इसमें SSC GD भर्ती का आयोजन जो है किया जाता है। इसके माध्यम से आपको देश की सेवा करने का अवसर प्राप्त होता है। जैसे कि आप लोग जानते हो, अर्धसैनिक बल में जाने का आपको मौका मिलेगा। अगर आपका सपना है या फिर आपने सोचा है इस भर्ती में जाने का, तो यहाँ पर आप लोगों को पूरी जानकारी मैं देने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहली चीज़ अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, इसके लिए क्या क्या योग्यता चाहिए, ठीक है, क्या क्वालिफिकेशन यहाँ पर चाहिए, क्या क्या इस भर्ती में जो है होने वाला है, दौड़ क्या होगी, ठीक है, सीना कितना चाहिएगा, ऊंचाई कितनी चाहिए, फिजिकल में क्या होगा, मेडिकल में क्या होगा, एग्जाम में क्या होगा, चयन प्रक्रिया क्या रहेगी, सारी चीज़ों को मैं इस वीडियो में डिस्कस कर रहा हूँ। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ यहाँ पर अगर हम बात करें इसके फुल फॉर्म की, तो इसका फुल फॉर्म होता है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, ठीक है, जनरल ड्यूटी, यानी जीडी का है तो जनरल ड्यूटी जो इसका फुल फॉर्म होगा। अब देखिए, अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए पूरी डिटेल्स में एक एक चीज़ों को हम समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि देखिए, पहली चीज़ तो यहाँ पर कौन लोग जो है दे सकता है इसके एग्ज़ाम। तो यहाँ पर सिंपल सी बात मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर अगर आप 10वीं पास है, ठीक है, कितना भी परसेंटेज हो, ठीक है, मायने नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ 10वीं पास होना चाहिए, ठीक है। और ये भर्ती मेल और फीमेल दोनों के लिए रहेगी। अब देखिए आगे की डिटेल्स को हम समझते हैं एक एक करके।
दूसरा जो पॉइंट है सबसे इंपॉर्टेंट, अगर हम बात करें एसएससी जीडी की चयन प्रक्रिया के बारे में, तो एसएससी जीडी पद के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवार का चयन जो है सबसे पहले आप लोगों का लिखित परीक्षा होता है, उसके बाद शारीरिक दक्षता यानी फिजिकल होता है और उसके बाद आपका मानक जो परीक्षा है शारीरिक मानक यानी मेडिकल जो है यहाँ पर होता है। ये हो गया। उसके बाद हम बात कर लेते हैं आयु सीमा किस तरीके की यहाँ पर रहती है। तो देखिए इसके लिए एज लिमिट जो है आप लोगों का मिनिमम आप लोगों को 18 वर्ष होना चाहिए और मैक्सिमम 23 वर्ष। फिर यहाँ पर जो है आप अगर एससी और एसटी है, ठीक है, एससी और एसटी अगर आप है तो आपको 5 साल की छूट यहाँ पर मिलती है। अगर आप ओबीसी से आते हैं तो आपको जो है 3 साल की यहाँ पर छूट मिलती है। तो यहाँ पर आप तेईस प्लस तीन और तेईस प्लस पाँच कर सकते हैं। एग्जाम पैटर्न के बारे में बात करते हैं किस तरीके का यहाँ पर एग्जाम पैटर्न रहता है। तो देखिए सबसे पहली चीज़ तो एसएससी जीडी में आपकी जो लिखित परीक्षा होती है इसमें आप लोगों को चार टाइप के जो है क्वेश्चन से जो है प्रश्न पूछे जाते हैं। इनके सिलेबस को मैं आपको आगे बहुत सारे वीडियोस आपको दे दूंगा, ठीक है। इस भर्ती से जुड़ी एक एक टॉपिक को लेकर क्लियर करूंगा। जैसे सिलेबस है, ठीक है, एग्जाम पैटर्न है, फिजिकल में क्या होता है, मेडिकल में क्या होता है, एक अलग से और भी मैं वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा। तो यहाँ पर सिलेबस को देखिए, यहाँ पर सामान्य बुद्धिमत्ता, रीजनिंग, सामान्य ज्ञान, सामान्य जागरूकता, ठीक है, प्रारंभिक गणित है ना, और हिंदी या अंग्रेजी दोनों में से कोई भी एक आता है, यानी 25-25 प्रश्न के जो है जो है यहाँ पर हर टॉपिक से पूछे जाते हैं, ठीक है। 100 प्रश्न पूछे जाते हैं जिसमें आप लोगों को 100 अंक का ही पेपर होता है और 90 मिनट का समय मिलता है, यानी 1.5 घंटे का समय मिलता है। इसके लिए 4 विकल्प दिए जाते हैं और परीक्षा जो है हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम में होती है और यहाँ पर 0.25 की नेगेटिव मार्किंग भी होती है, याद रखिएगा, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे बात करते हैं यहाँ पर फिजिकल एफिशिएंसी किस तरीके से रहती है। तो देखिए इस भर्ती में यहाँ पर शारीरिक दक्षता की हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए लिखित परीक्षा होगी आप लोगों की, उसके बाद आपको फिजिकल के लिए जो है बुलाया जाएगा, ठीक है। लिखित परीक्षा के बाद जो है लगभग 12 गुना स्टूडेंट, ठीक है, 12 गुना स्टूडेंट को फिजिकल के लिए बुलाया जाता है। और अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप लोगों का कट ऑफ बनता है आपके जो है एग्ज़ाम होने के बाद, ठीक है। तो एग्ज़ाम में अच्छे नंबर लाना है, ठीक है। तो यहाँ पर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, सारी चीज़ें मैं बताऊंगा आगे वीडियोस में। अब देखिए यहाँ पर आप लोगों को क्या होगा, उम्मीदवारों को दौड़ कराई जाएगी, दौड़ के माध्यम से उम्मीदवारों की शारीरिक दक्षता का जो है पता लगाया जाता है। दौड़ होती है यहाँ पर पुरुष के लिए 5 किलोमीटर की 24 मिनट में आपको पूरी करनी होगी। महिला अगर आप है तो आपको 1600 किलोमीटर की जो सॉरी 1600 मीटर की दौड़ है तो ये आपको 8.5 मिनट में जो है पूरी करनी होगी, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करें पुरुष उम्मीदवार अगर लद्दाख क्षेत्र से है तो यहाँ पर 1 मील की दौड़ जो है 6.5 मिनट में, और महिला उम्मीदवार लद्दाख से है तो 800 मीटर की दौड़ जो है यहाँ पर 4 मिनट में पूरी करनी होगी। आगे की डिटेल्स को देखते हैं। फिजिकल एफिशिएंसी स्टैंडर्ड में क्या क्या यहाँ पर होता है, हाइट कितनी चाहिए, ये सारी चीज़ें। तो देखिए सबसे पहली चीज़ तो एस टी एस सी और जो सामान्य एस सी और ओ बी सी है उसको 170 सेंटीमीटर हाइट चाहिए, और अगर आप महिला उम्मीदवार है तो आपकी एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट चाहिए।
एसटी उम्मीदवार के लिए आपका जो एक सौ बासठ दशमलव पाँच, ठीक है, अगर आप पुरुष है और अगर एसटी से आप महिला है तो 150 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। फिर यहाँ पर आप देखिए अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा वाले एसटी वर्गों के उम्मीदवारों की ऊंचाई एक सौ सैंतालीस भी चल जाती है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये अलग अलग जो आप लोगों की कैटेगरी है उनमें अलग अलग हाइट में छूट मिलती है, जैसे कि यहाँ पर आप देख पाएंगे, ठीक है, ये किस तरीके से गोरखा, ठीक है, गढ़वाल, ये जो आप लोगों के रहता है अलग जो जिनकी जनजाति वगैरह, तो ये उनको अलग छूट यहाँ पर दी जाती है। उसके बाद आप लोगों की सीने की माप के बारे में यहाँ पर हम जानकारी दे देते हैं किस तरीके से होता है। तो देखिए जनरल एस सी एस सी जो ओ बी सी है उसके लिए आपको पचासी सेंटीमीटर जो है होना चाहिए और बिना फुलाए जो है अस्सी सेंटीमीटर आपका सीना होना चाहिए, पाँच सेंटीमीटर आपका सीना जो है फूलना चाहिए। एस टी वर्ग के लिए इक्यासी सेंटीमीटर से, ठीक है, ये आपका छिहत्तर से इक्यासी होना चाहिए। फिर आप लोगों की कैटेगरी वाइज बटा हुआ है तो इसमें आपको काफ़ी सारी छूट भी दी जाती है, ठीक है। वजन की बात करते हैं, वजन कितना होना चाहिए, तो वजन यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये आप लोगों की उम्र के अनुपात के अनुसार मांगा जाता है। तो यहाँ पर आपका जो है मिनिमम 50 किलो तो वजन होना चाहिए, ठीक है। अगर 170 सेंटीमीटर हाइट है तो पचास सेंटी पचास किलोग्राम मिनिमम वजन होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो कौन कौन सी एजेंसी आती है इसमें, देखिए राष्ट्रीय जांच एजेंसी आती है, जिसका काम क्या होता है कि आप लोगों की भारत की जो है जांच, राष्ट्रीय जांच एजेंसी भारत में आतंकवाद रोधी जो है काम करती है, ठीक है। और ये आप लोगों को जो है आतंकवादी विरोध जो विरोधी जो अपराध होते हैं उसको काम करने का काम करती है। ये एक पोस्ट होती है। दूसरी पोस्ट होती है आपकी बीएसएफ की, और बीएसएफ के बारे में अगर हम बात करें तो ये आपका पाकिस्तान और बांग्लादेश बॉर्डर पर सुरक्षा जो है ये करती है और ये प्राथमिक सुरक्षा का काम करती है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं अगले, तो यहाँ पर अगली जो पोस्ट है वो सीआईएसएफ है। और सीआईएसएफ में जो है अगर हम बात करते हैं तो ये क्या करती है, औद्योगिक उपक्रम जो है, ठीक है, भारत के जो भी बड़े बड़े औद्योगिक उपक्रम हैं, जैसे कि अगर हम बात करते हैं एयरपोर्ट की बात करें, ठीक है, बड़े बड़े कारखानों की बात करें, तो उनकी रक्षा के लिए जो है सीआईएसएफ जो है ये काम आती है। अगली पोस्ट जो है वो सीआरपीएफ है, ठीक है। सीआरपीएफ की बात करें तो ये आपका केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल है और ये अगर बात करें तो गृह मंत्रालय के अंतर्गत जो है ये काम करता है, ठीक है। अगर हम बात करते तो जो आंतरिक जो सुरक्षा है, ठीक है, उसका काम करेगा, उग्रवाद को बनाए रखने के लिए, ठीक है, राज्य केंद्र शासित प्रदेश में पुलिस के संचालन में सहायता भी करता है, आतंकवाद विरोधी ये भी काम करता है। आगे देखिए अगला है आरएएफ, ठीक है। इसमें अगर हम बात करें तो ये आपके दंगा वंगा जो होते हैं इस फोर्स में इसका काम आता है। उसके बाद आईटीबीपी की बात करते हैं तो आईटीबीपी इंडियन तिब्बत पुलिस होती है और ये आप लोगों की जो है आ, बात करते हैं तो ये आपका तिब्बत की जो सीमा है उस पर काम करती है। अगला बात करते हैं अगले इसमें असम राइफल की, तो असम राइफल की बात करें तो ये असम की जो सीमा है, ठीक है, ये सबसे पुराना है और ये असम के तहत जो है वहाँ पर जो सीमा है वहाँ पर काम करती है, याद रखिएगा, ठीक है।
असम राज्य में। अब देखिए एसएसबी की बात करते हैं तो एसएसबी जो है आप लोगों की नेपाल और भूटान की सीमा पे काम करती है, ठीक है, ये फोर्स वहाँ पर लगाई जाती है, ठीक है। अब देखिए एसएससी जीडी क्या फिर आपको वेतन दिया जाता है, इस चीज़ को आप देखेंगे तो राष्ट्रीय जांच एजेंसी की अगर हम बात करें तो कांस्टेबल पद चयनित उम्मीदवारों को जो है देखिए ये वेतन आप लोगों का यहाँ पर देता है, लेकिन आप लोगों को बता दें इक्कीस हज़ार के प्लस ही आप लोगों को वेतन मिलता है, भत्ते मिलाकर तीस हज़ार तक ही जाता है, ठीक है। अलग अलग है सभी का, है ना। यहाँ पर तो आप लोगों को बता दें इक्कीस हज़ार सभी में इक्कीस हज़ार के प्लस ही वेतन यहाँ पर दिया जाता है। सबसे ज़्यादा वेतन जो मिलता है वो एनआईए में मिलता है, ठीक है। ये एनआईए में अगर आप देखें तो ज़्यादा वेतन यहाँ पर मिलता है। अब देखिए आगे की चीज़ें को समझते हैं, फॉर्म किस तरीके से भरना है वो तो आगे आप लोगों को मैं बता दूंगा, है ना। एडमिट कार्ड की बात करें तो एडमिट कार्ड भी आप लोगों के फॉर्म के बाद आएगा तो बता देंगे, आंसर की भी बता देंगे किस तरीके से होगी, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं रिजल्ट के बारे में, है ना, सारी चीज़ें हम समय पर आप लोगों को जो है अवगत करा देंगे। अभी जो चीज़ें यहाँ पर मैंने बताई है वो इम्पोर्टेंट थी, किस तरीके से क्या क्या है, ठीक है। एक बार फिर से मैं आप लोगों को सारी चीज़ें एक बार फिर से बता देता हूँ। जो एज रहेगी, ठीक है, वो एज जो है आप लोगों की वो है आपका 18 से लेकर 23 साल, ठीक है। यहाँ पर जो है एस टी एस सी को 5 साल और ओ बी सी को 3 साल की छूट है। जॉब प्रोफाइल मैंने बता दिया कि किस पोस्ट की जो पोस्टिंग वो कहाँ रहती है, किस तरीके से रहती है। चयन प्रक्रिया मैंने आपको बता दिया, आपका एग्ज़ाम होगा, उसके बाद फिजिकल होगा, उसके बाद मेडिकल होगा, ठीक है। फिजिक एग्ज़ाम में क्या होगा मैंने बता दिया, फिजिकल में क्या होगा मैंने बता दिया, मेडिकल पे अलग से आपको एक वीडियो मिल जाएगा क्योंकि इस वीडियो में बताना पॉसिबल नहीं है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो चयन प्रक्रिया की बात करते हैं तो ये मैंने बता दिया। योग्यता की बात करें तो 10वीं पास आपको होना चाहिए किसी भी बोर्ड से। दौड़ मैंने आपको बता दिया कितनी होगी, तो दौड़ आप लोगों की होगी यहाँ पर वन पॉइंट सॉरी यहाँ पर जो है पाँच किलोमीटर, ठीक है, मेल मेल के लिए, और ये चौबीस मिनट का समय one point six kilometre female के लिए यहाँ पर आठ साढ़े आठ मिनट का जो है समय दिया जाएगा। सीना आपको मैंने बता दिया, ठीक है, सीना आप लोगों को अस्सी अस्सी से जो है पचासी यहाँ पर मैंने बता दिया आप लोगों को। ऊंचाई मैंने बता दिया 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए। वेतन भी मैंने आपको बता दिया इक्कीस हज़ार से लेकर जो है आप लोगों का ये उनसत्तर हज़ार तक पेमेंट जाती है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें अप्लाई ऑनलाइन डेट की, ठीक है, तो उसको हम यहाँ पर देख लेते हैं जो नोटिस आया हुआ है उसको, ठीक है। नोटिस में क्या बोला है अप्लाई ऑनलाइन के बारे में वो देखिए, तो ये यहाँ पर नोटिस दिया हुआ है और यहाँ पर इसमें बोला है कि आपका ये जो एग्ज़ाम है नोटिफिकेशन 10 दिसंबर 2022 को आ जाएगा। उन्नीस एक दो हज़ार तेईस तक आप फॉर्म भरेंगे, ठीक है। ये आप लोगों का 10 तारीख से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे 10 दिसंबर से, और अप्रैल मार्च अप्रैल में आपकी एग्ज़ामें होगी, ठीक है। ये था पूरा प्रोसीजर SSC GD constable kya hai उसके बारे में मैंने पूरी जानकारी आपको देने की कोशिश की है। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।